हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम DATATYPES के बारे में बात करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। पिछले वीडियोस में मैंने वैल्यूज़ की बात की थी। सो डेटा टाइप में वैल्यूज़ दो तरीके के होते हैं, एक ऑब्जेक्ट और दूसरा प्रिमिटिव टाइप। इस वीडियो में हमारा पूरा फोकस प्रिमिटिव पे रहने वाला है, ऑब्जेक्ट पे हम आने वाले वीडियोस में बात करेंगे, राइट। सो अगर कभी JavaScript में ऑब्जेक्ट आपने क्रिएट किया होगा तो कुछ इस तरीके का होता है ऑब्जेक्ट, राइट, और नहीं क्रिएट किया होगा तो कोई बात नहीं। प्रिमिटिव वैल्यू जैसे वेरिएबल डिक्लेयर करना होता है तो, uh, फर्स्ट नेम, वेरिएबल में हमारा फर्स्ट नेम है, उसके पहले मैंने लेट लिखा है एंड then उसमें स्टोर मैंने क्या किया है, जोनस। एक एग्जांपल है। एक और एग्जांपल है यहाँ पे जैसे एज, जिसमें मैंने स्टोर क्या किया है 30, और एज के पहले मैंने क्या लिखा है लेट। तो लेट एक कीवर्ड है जो कोई भी वेरिएबल हम लेते हैं तो उसके पहले लिखते हैं। अभी इन सारी चीजों पे हम डिटेल्स में बात करेंगे। So basically primitive data type क्या होते हैं? प्रिमिटिव DATATYPES को हम फंडामेंटल DATATYPES भी बोलते हैं, मतलब ऐसे DATATYPES जो पहले से बने हुए हैं, JavaScript ने पहले से हमें यूज करने के लिए दिया है, राइट। सो आगे बढ़ते हैं इस पे। अब total 7 primitive DATATYPES हैं JavaScript में। सबसे पहला प्रिमिटिव डेटा टाइप है नंबर। ओके, कोई भी नंबर जैसे 23 हो गया, 25, 100, कोई भी नंबर जिसमें पॉइंट हो या पॉइंट ना हो। अगर बाकी लैंग्वेजेस देखोगे आप तो पॉइंट वाले नंबर्स के लिए अलग टाइप होता है और जो इंटीजर नंबर्स हैं जिनमें पॉइंट ना हो, नहीं है उसके लिए अलग टाइप होता है। बट JavaScript में चाहे पॉइंट वाला नंबर हो या बिना पॉइंट वाला हो, दोनों के लिए एक ही टाइप है जिसको बोलते हैं number. So I hope clear हो गया होगा। पहला प्रिमिटिव टाइप है नंबर। तो जैसे 23, सपोज एक वेरिएबल है एज, मैंने एग्जांपल लिया और एज के अंदर मैंने क्या स्टोर किया है 23। और JavaScript में कोई भी वेरिएबल लेते हैं तो उसके पहले लेट लिखते हैं, लेट या कॉन्स्ट। अभी इस लेट और कॉन्स्ट क्या है ये तो हम लोग आने वाले वीडियोस में बात करेंगे। सो, पहला डेटा टाइप हमारा नंबर्स। सेकंड है हमारा स्ट्रिंग। सो स्ट्रिंग क्या होता है पता ही है, वैल्यूज वाले वीडियोस में मैं बता चुका हूं। Series of characters written under double quotation और सिंगल कोटेशन। जैसे यहाँ सिंगल कोटेशन में जोनस लिखा है, ये डबल कोटेशन में भी हो सकता है, इसको स्ट्रिंग बोलते हैं। सो सेकंड टाइप हो गया हमारा स्ट्रिंग। जैसे हमारा फर्स्ट नेम है उसमें मैंने क्या स्टोर किया है जोनस। जोनस क्या है, एक स्ट्रिंग है। तो फर्स्ट नेम का टाइप क्या हो जाएगा, किस टाइप का वेरिएबल हो गया, स्ट्रिंग टाइप का। थर्ड टाइप हमारा हो गया बुलियन। अब बुलियन टाइप की JavaScript में दो ही वैल्यू है, एक ट्रू और दूसरा फॉल्स। याद रखना इस चीज को, JavaScript में बुलियन टाइप की दो ही वैल्यू है, पहला ट्रू और दूसरा फॉल्स। जैसे यहाँ पे देखो मैंने एक वेरिएबल लिया फुल एज नाम का और मैंने इसमें स्टोर किया है ट्रू, तो फुल एज का टाइप क्या हो गया, बुलियन। ओके, ओके, सो नेक्स्ट है हमारा, ओके नेक्स्ट पे चलने से पहले ये देख लेते हैं कि ये तीनों डेटा टाइप जो है हमारा नंबर, स्ट्रिंग और बुलियन, ये तीनों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अभी के लिए। इसके अलावा मैं चार और बताने जा रहा हूं, बट उनके बारे में हम बहुत ज्यादा बात नहीं करेंगे बिकॉज अभी के लिए वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आने वाले वीडियोस में मैं उनके बारे में भी पूरा डिटेल में बात करूंगा, बट मेन फोकस हमारा इन तीनों पर रहने वाला है, राइट। सो बढ़ते हैं। फोर्थ है हमारा अनडिफाइंड। ओके, अगर कोई वेरिएबल है, अगर आपने वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया, जैसे सपोज आपने एक वेरिएबल ले लिया लेट चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन में कोई वैल्यू आपने स्टोर नहीं किया, तो चिल्ड्रन की ऑटोमेटिकली वैल्यू क्या हो जाएगी, अनडिफाइंड। तो अनडिफाइंड भी एक टाइप है JavaScript में। अभी मैं ये सारी चीजें आपको वीएस कोड में रन करके दिखाऊंगा, राइट। नेक्स्ट है हमारा null. Null simply means somewhat like undefined. Null का मतलब एम्प्टी वैल्यू, कोई वैल्यू ही नहीं है। ओके, सो अनडिफाइंड और नल सिमिलर है बट फिर भी अलग है। अनडिफाइंड मतलब वैल्यू डिफाइन ही नहीं है, राइट। जैसे एक बॉक्स है, अगर वो वेरिएबल है, ठीक है, तो वेरिएबल के अंदर क्या है कुछ पता ही नहीं है, ओके, तो इसको हम अनडिफाइंड बोलेंगे। और जो हमारा नल है, नल मतलब बॉक्स हमारा खाली है, उसमें कुछ भी नहीं है। सिक्स्थ वैल्यू है हमारा जो कि हमारा ई एस 2015 में इंट्रोड्यूस हुआ था, जिसको हम बोलते हैं सिंबल। ओके, सिंबल मतलब ऐसी वैल्यू जिसको हम चेंज ना कर सकें, उसका टाइप क्या होता है, सिंबल। एंड नेक्स्ट है हमारा जो ई एस 2020 में इंट्रोड्यूस हुआ था, बिग I N T. Basically ये इंटीजर के लिए होता है, लेकिन बड़े इंटीजर के लिए। जैसे मान लो कोई बहुत बड़ा इंटीजर आपको स्टोर करना है, जैसे मोबाइल नंबर 10 डिजिट 12 डिजिट का, तो उसके लिए ई एस 2020 में एक नया डेटा टाइप इंट्रोड्यूस हुआ JavaScript में, जिसको हम बोलते हैं E S 2020। Okay, I hope इतना क्लियर हो गया होगा। एक चीज और इसमें यह बताना है कि हमारा JavaScript है वो डायनेमिक टाइपिंग को सपोर्ट करता है। अब ये डायनेमिक टाइपिंग मतलब क्या होता है? देखो, टाइपिंग दो तरीके के होते हैं, एक होता है स्टैटिक टाइपिंग और एक होता है डायनेमिक टाइपिंग। स्टैटिक टाइपिंग का मतलब जैसे जावा, सी, सी प्लस प्लस ऐसे लैंग्वेजेस पढ़ोगे आप तो सारे लैंग्वेजेस स्टैटिक टाइपिंग को सपोर्ट करते हैं। मतलब पहले जब आप वेरिएबल लोगे तो उसी टाइम बताना पड़ेगा कि वेरिएबल का टाइप क्या है। जैसे आपने वेरिएबल लिया और आपने बता दिया इसका टाइप इंटीजर है, तो उस वेरिएबल में अब इंटीजर ही स्टोर कर सकते हो और कुछ स्टोर पॉइंट वन नंबर या कुछ और स्टोर कर दिया एरर आ जाएगा। ये स्टैटिक टाइपिंग है। बट डायनेमिक साइड टाइपिंग में क्या होता है कि वेरिएबल में तुम जो वैल्यू चाहो, जिस टाइप का वैल्यू चाहो स्टोर कर दो, वो वेरिएबल उसी टाइप का हो जाएगा। मतलब अगर वेरिएबल है तुमने उसमें इंटीजर स्टोर किया तो उसका टाइप ऑटोमेटिक नंबर हो जाएगा। अगर वेरिएबल उसी वेरिएबल में अगले लाइन में तुमने स्ट्रिंग स्टोर कर लिया तो ऑटोमेटिक उसका टाइप चेंज होकर स्ट्रिंग हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं हम डायनेमिक टाइपिंग। सो JavaScript किसको सपोर्ट करता है? डायनेमिक टाइपिंग को। ओके, सो अब हम वीएस कोड अपना ओपन करते हैं और देखते हैं रन करके अपने सारे DATATYPES को। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर्स की, जैसे 23।
23 क्या है? एक नंबर है। अच्छा, अगर हमें किसी भी टाइप, किसी भी वैल्यू का देखना है टाइप क्या है, जैसे 23 एक नंबर है, हमें देखना है इसका टाइप क्या है, तो JavaScript में उसके लिए एक कीवर्ड है टाइप, टाइप ऑफ। ओके, अब टाइप ऑफ 23, तो इसको हमें कंसोल में देखना है इसका आउटपुट, तो हम इसको कंसोल डॉट लॉग कर देते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और इसको हम पैरेंथेसिस में कर देते हैं टाइप ऑफ 23, राइट। अब इसको हम जस्ट अ मिनट, ऑफ का ओ हमारा लोअर केस में होगा, टाइप ऑफ 23, कंट्रोल एस सेव करते हैं, ये देखो यहाँ पे टाइप दिख गया। 23 का टाइप क्या दिखाया? नंबर। चाहो तो आप 23 को किसी वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे ऊपर एक वेरिएबल ले लेता हूँ माई वेर नाम का, माई वेर, और मैंने क्या बताया था, JavaScript में कोई भी वेरिएबल लेंगे तो उसके पहले क्या लिखेंगे, लेट, राइट। और नहीं लिखोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, बट लेट uh, लिखोगे ज्यादा बेटर रहेगा। क्यों? लेट और कॉन्स्ट के बारे में मैं आने वाले वीडियोस में बात करूंगा, अगले ही वीडियो में बात करूंगा, ठीक है। तो हमारा माई वेर एक वेरिएबल है, इसके अंदर मैंने स्टोर कर लिया 23, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ type of my var, control S, देखो टाइप क्या आया, नंबर। उसी तरीके से सपोज इसमें अगले लाइन में मैंने माई वेर की वैल्यू चेंज कर दी, माई वेर, और असाइन विथ मैंने इसमें स्ट्रिंग स्टोर कर दिया, राइट, जैसे हेलो। अब देखो टाइप चेक करते हैं, कंट्रोल एस, देखो टाइप क्या आया, स्ट्रिंग। क्योंकि JavaScript जो है टॉप से बॉटम की तरफ एग्जीक्यूट होता है, मतलब पहले ये लाइन नंबर वन एग्जीक्यूट हुआ तो वाई माई वेर में 23 हुआ, तब माई वेर का टाइप क्या था, नंबर। बट जब अगले लाइन में हमारा JavaScript का इंटरप्रेटर आया तो माई वेर की वैल्यू चेंज करके हेलो कर दिया, तो हेलो क्या है, स्ट्रिंग है, तो माई वेर का टाइप क्या हो गया, स्ट्रिंग, तो इसीलिए देखो आउटपुट स्ट्रिंग आ रहा है। तो अभी के लिए मैं इसको हटा देता हूं, राइट। सो ये था हमारा नंबर का टाइप मैंने दिखा दिया। अगर स्ट्रिंग मैंने अभी बताया ही, बट फिर से देख लेते हैं एक बार, कंसोल डॉट लॉग। अब सपोज हमें टाइप चेक करना है, टाइप ऑफ किसका, कोई भी स्ट्रिंग ले लो, जैसे है। अब मैंने यहाँ स्ट्रिंग को वेरिएबल में स्टोर नहीं किया, डायरेक्ट लिख दिया है। कंट्रोल एस करते हैं, देखो नंबर, ये नंबर वाला आउटपुट कहां से आ रहा है, लाइन नंबर टू से, और फिर स्ट्रिंग ये कहां से आ रहा है, लाइन नंबर थ्री से। उसी तरीके से कोई बुलियन वैल्यू लेते हैं, जैसे कंसोल डॉट लॉग, और यहां पे मैं ले लेता हूं टाइप ऑफ, और कोई भी बुलियन वैल्यू, जैसे मैं ले लेता हूं फॉल्स, कंट्रोल एस, देखो क्या आ गया, बुलियन। ये देखो जे एस फोर, मतलब ये बुलियन वैल्यू कहां से आ रहा है, लाइन नंबर फोर से, ठीक है। तो अगर हम चाहें तो किसी वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते हैं, जैसे माई Boolean value, my boolean value assign with, मैं इसमें फॉल्स स्टोर कर लेता हूँ, राइट। अब मैं यहाँ पे फॉल्स की जगह मैंने अभी डायरेक्ट वैल्यू लिखा था, बट अब इसकी जगह लिख देता हूँ my boolean value control S. तो डेटा को डायरेक्टली हम दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं। ओके, सो ये तीनों तो मैंने बताया था, नंबर, स्ट्रिंग और बुलियन, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। अब अनडिफाइंड की बात करते हैं। अनडिफाइंड मतलब जैसे सपोज, ओके, पहले मैं ऊपर जितना लिखा है मैं इन सबको कमेंट में कर देता हूं, फाइन। अब मैं बात, जैसे मैंने एक वेरिएबल लिया लेट एज और मैंने इसमें कुछ भी स्टोर नहीं किया। अब देखो इसका टाइप चेक करते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और मैं यहाँ पे अगर एज का टाइप चेक करूं, एज, और इसके पहले मैं लिख देता हूं type of, type of, control S करते हैं, ये देखो टाइप क्या आया, अनडिफाइंड। ऊपर ये आउटपुट शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने इसको कमेंट में कर दिया है। अगर कमेंट नहीं पता तो बता दूं, फॉरवर्ड स्लैश एस्ट्रिक जो मैंने लाइन नंबर वन में लगाया है, और फिर नीचे देखो लाइन नंबर एट में asterisk and then again forward slash. अब इन दोनों के बीच में हम जो भी लिखेंगे जावा का इंटरप्रेटर उसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो कमेंट हो गया है। कमेंट मतलब हमने कुछ चीजें लिखी हैं खुद पढ़ के समझने के लिए, या फिर मैंने कमेंट, सिंपली कमेंट का मतलब कि जावा के इंटरप्रेटर को हम बोल रहे हैं कि इन चीजों को तुम एग्जीक्यूट मत करना, स्किप कर देना, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया। तो ये मल्टी लाइन कमेंट है, फॉरवर्ड स्लैश एस्ट्रिक और एस्ट्रिक और फॉरवर्ड स्लैश के बीच में जो हम कमेंट लिखे हैं इसको हम क्या बोलते हैं, मल्टी लाइन कमेंट। एक हमारा सिंगल लाइन कमेंट भी होता है। सिंगल लाइन कमेंट होता है जैसे यही मैंने लेट एज वेरिएबल जो लिया है, अगर इसके पहले मैं दो बार फॉरवर्ड स्लैश लगा दूं तो ये कमेंट हो गया, राइट। अब देखो सेव करूंगा तो क्या होगा, हमारा यहाँ पे अनडिफाइंड अभी भी आ रहा है क्योंकि ये वेरिएबल है हमारा यहाँ पे। अगर मैं इसको भी कमेंट कर दूं तो ये देखो कंट्रोल एस करते हैं, आउटपुट कुछ भी नहीं आया क्योंकि अब कुछ प्रोग्राम है ही नहीं, कुछ सब कमेंट हो चुका है। तो आई होप समझ में आ गया होगा सिंगल लाइन और मल्टीपल लाइन कमेंट क्या होता है। सो, हमने अनडिफाइंड देख लिया, आगे हम बढ़ते हैं नल। तो अगर हम नल का टाइप चेक करें, console dot log type of null और कंट्रोल एस सेव, ये देखो क्या आ गया, ऑब्जेक्ट। अब यहां पे ध्यान रखना, ये JavaScript लैंग्वेज में एक एरर है। बेसिकली जो हमारा नल है इसका टाइप नल ही होना चाहिए, बट इसका टाइप रन करने पे ऑब्जेक्ट शो करता है, ठीक है। अब इस एरर को JavaScript डेवलपर्स ने सही क्यों नहीं किया है? The reason is legacy of the JavaScript language, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं जो इसी के ऊपर पहले से बनी हुई हैं, अगर अभी इसको चेंज किया गया तो बहुत सारे इशू आ सकते हैं, इसलिए डेवलपर्स ने इसको ऐसे ही रहने दिया है। तो एक लैंग्वेज में एरर है कि नल का टाइप क्या बताता है, ऑब्जेक्ट।
तो आई होप क्लियर हो गया होगा। दो टाइप हमारे बचे, बिग आई एन टी और सिंबल, जिसका मैं बात अभी नहीं करूंगा, आने वाले वीडियोस में करूंगा। So thank you for watching this video and channel को सब्सक्राइब करो, लाइक करो वीडियो को एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.